Hey guys, welcome back to my channel. I am Reetu and you are watching Reetu Handa. तो गाइस आज का जो Makeup मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ बहुत ही ब्यूटीफुल सा और बहुत ही सिंपल सा Makeup है। तो गाइस आप इस Makeup की खास बात यह है कि हर एक एज के लोग ये Makeup कर सकते हैं। तो गाइस ये बहुत ही ब्यूटीफुल है और इसको मैंने अपनी भाभी पे के क्रिएट किया था, तो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे थे वो इस Makeup के साथ। तो ये फुल ट्यूटोरियल मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो गाइस अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो गाइस बहुत ही प्यारा सा Makeup है और एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो गाइस इस Makeup की दूसरी खास बात कि किसी भी आउटफिट के साथ, किसी भी कलर के आउटफिट के साथ आप इसको वेयर कर सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल सा और बहुत ही ड्यूई सा Makeup है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं अपना ट्यूटोरियल। तो सबसे पहले मैंने भाभी का मतलब टोनिंग, क्लींजिंग सब कुछ कर दिया था और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर लैक्मे की लूमी क्रीम। तो गाइस ये क्रीम एक तो आपके फेस को बहुत अच्छी तरह से मॉइस्चराइज करेगी और दूसरी एक बहुत ही ड्यूई सी शाइन आपके फेस पे आ जाएगी। और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ अपना फेसेस कनाडा का प्राइमर। तो गाइस बहुत अच्छा प्राइमर है, आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है। तो उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं फाउंडेशन का। फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ LA girl की इल्यूमिनेटिंग फाउंडेशन, जिसमें मेरा शेड है नेचुरल। तो गाइस बहुत ही बढ़िया फाउंडेशन है और दूसरी बार इल्यूमिनेटिंग फाउंडेशन है और ड्राई स्किन वालों के लिए बेस्ट फाउंडेशन है। आपको एक बार ज़रूर ट्राई करने चाहिए। तो कवरेज बहुत मीडियम सी कवरेज है इसकी। तो
तो गाइस उसके बाद है मेरा नेक्स्ट स्टेप, मैं अपनी फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ एक वेट Beauty ब्लेंडर से। और ये स्टेप आप बिल्कुल भी मत मिस करना। जब भी आप अपनी फाउंडेशन को ब्लेंड करो हमेशा अपने Beauty ब्लेंडर को थोड़ा सा गीला कर लो और उसके बाद ही अपनी फाउंडेशन को ब्लेंड करो। इससे क्या होगा, आपकी फाउंडेशन बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगी, आपका बेस बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस लगेगा। और ये स्टेप बिल्कुल भी मत मिस करना। और उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं अपना कंसीलर, और कंसीलर यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ अपना Swiss Beauty का कंसीलर और उसमें मेरी शेड है सैंड सेबल। तो गाइस बहुत ही बढ़िया और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल ये कंसीलर है। आपको कहीं से भी ये two fifty, two, two hundred, two fifty के नियर अबाउट आपको मिल जाएगा और बहुत ही बढ़िया कंसीलर है। और इस Makeup में मैं इसी कंसीलर का यूज़ कर रही हूँ और ये मेरा फेवरेट कंसीलर भी है। और आप देख सकते हो स्क्रीन पे कि मैं किस किस जगह पर अपने कंसीलर का यूज़ कर रही हूँ। जहाँ जहाँ मुझे अपना हाईलाइटिंग इफेक्ट देना है वहाँ मैं अपने कंसीलर का यूज़ कर रही हूँ, अपने फोरहेड पर, अपने अंडर आई एरिया पर।
तो इसको अच्छी तरह से ब्लेंड करने के बाद अब टर्न है हमारे आईब्रोज़ की। और आईब्रो के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ अपने eyebrow pallette का, जो कि है Miss Clair की। और गाइस मेरी पर्सनल फेवरेट है और मेरी ओर से हाईली रिकमेंडेड है।
बहुत ही बढ़िया पैलेट है, इसमें फोर शेड्स हैं और हर तरह की टोन के साथ ये शेड्स आएंगे। प्रोफेशनल यूज़ में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो गाइस आप स्क्रीन पे देख रहे हो मैं किस टाइप से आईब्रो को फिल कर रही हूँ। तो जिस टाइप से मैं आईब्रो को फिल कर रही हूँ वो स्टेप आप फॉलो करते जाइए और आपके आईब्रोज बहुत अच्छी तरह फिल होंगे। और एक इसकी वीडियो भी मैं अपने चैनल पे शेयर करने वाली हूँ ओनली आईब्रो फिलिंग की। तो आप देख सकते हो क्योंकि बहुत से लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि यार आईब्रोज अच्छे तरह से नहीं फिल होते, कैसे फिल करें। तो उसके लिए बहुत जल्दी वीडियो आने वाली है, आप मेरे चैनल को फॉलो करते रहिए। तो गाइस बहुत ही अच्छे और नेचुरल वे से मैंने आईब्रोज़ को फिल किया है। तो आप देख सकते हो कितनी अच्छी शेप आ गई है और कितना अच्छा नेचुरल सा कलर आ गया है। बिल्कुल भी मतलब जब आप थोड़े से डार्क लगते हैं लेकिन जब आप Makeup करते हो ना तो आपके आ, मतलब आईब्रोज़ भी आपको लाइट दिखने शुरू हो जाते हैं।
ਅਗਲੀ ਨੇ ਬਾਲ ਬੂਲ ਮੁਕਾ ਲੈਂਸ ਲੂੰਸ ਲਾ ਆਪਣੇ।
तो हमेशा यही होता है जब मैं किसी को Makeup करती हूँ ना उसको हमेशा यही लगता है कि यार आईब्रो बहुत डार्क कर दिया आपने, लेकिन जब Makeup हो जाता है ना तो ऐसा लगता है कि आईब्रोज़ की शेप बहुत अच्छी आई है और कलर बहुत अच्छा आया। इसलिए डरो मत, तो आराम से आईब्रोज़ को फिल करो और अपना Makeup करो। अगर आप एंड में भी लगता है ना कि आईब्रो के आपके डार्क है तो थोड़ा सा टिश्यू लेकर आप इसको साफ़ भी कर सकते हो। तो गाइस आप देखना कि इसमें मुझे साफ़ करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एकदम Makeup के साथ ये मिक्स हो जाएंगे। तो गाइस बहुत अच्छी सी शेप बनी है आईब्रो की। और उसके बाद मैं अपना यूज़ कर रही हूँ कॉम्पैक्ट, जिससे कि मेरा जो कंसीलर मैंने अप्लाई किया था, फाउंडेशन अप्लाई की थी, सब लॉक हो जाएंगे। तो मैंने अपना मेबलिन का कॉम्पैक्ट यूज़ किया है और उसके बाद मैंने अपना यूज़ किया है Wet n Wild का setting spray, जिससे कि मेरा Makeup सेट हो जाएगा। वाइल्ड का ड्यूई setting spray. तो गाइस बहुत ही बढ़िया setting spray है और बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है। ओनली फोर हंड्रेड फोर फिफ्टी में ये आपको मिल जाता है। और आ, सेट एक तो Makeup सेट हो जाता है और उसके साथ साथ एक बहुत ही ड्यूई सी शाइन भी फेस पे आ जाती है। तो गाइस उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वो मैं अपने स्पंज की हेल्प से निकाल रही हूँ। आप देख सकते हो स्प्रे करने के बाद स्पंज की हेल्प से मैं उसको अच्छी तरह से स्मज कर रही हूँ। तो इससे आपका Makeup बहुत अच्छे तरह से सेट हो जाता है। और अब टर्न है हमारे Eye makeup की। और Eye makeup के लिए मैं सबसे पहले कंसीलर का यूज़ कर रही हूँ। अपने आईब्रो एरिया पर, अपने आईलिड्स पर पूरा मैं कंसील कर लूँगी, जिससे क्या होगा आपकी जो आईज़ की पिगमेंट है ना वो हाइड हो जाएगी, तो जिससे आपका Eye makeup बहुत ही अच्छी तरह से ऊपर के सामने आएगा। और आप स्क्रीन पे देखते जाओ मैं किस टाइप से कर रही हूँ, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका Eye makeup बहुत ही बढ़िया होने वाला है। तो गाइस कंसीलर को अप्लाई करने के बाद मैं अपने कंसीलर ब्रश से अच्छी तरह से इसको ब्लेंड कर रही हूँ। तो गाइस इसको ब्लेंड करने के बाद आप देखना कि आइज़ की पिगमेंट बिल्कुल हाइड हो जाएगी और बहुत अच्छी तरह से आपका आइज़ Makeup उभर के सामने आएगा। तो अच्छी तरह से इसको ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है और अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। तो गाइस उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो है हमारा कॉम्पैक्ट। तो पहले हम अच्छे से इसको कर लेंगे ब्लेंड और उसके बाद यूज़ करेंगे कॉम्पैक्ट का।
और यहाँ पर मैं छोटे Beauty ब्लेंडर से जहाँ जहाँ मैंने कंसीलर का यूज़ किया था उसको सेट कर रही हूँ ताकि इस पर क्रीज लाइंस ना आए। और गाइस ये स्टेप भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप कॉम्पैक्ट का यूज़ नहीं करते कंसीलर के ऊपर तो इसको बहुत जल्दी इस पर आप जब आई makeup करेंगे ना तो इस पर क्रीज लाइंस आ जाएंगी, जो कि बहुत अनप्रोफेशनल लगती है और बहुत ही ख़राब लगती है। इसलिए इसको सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो गाइस अपने कंसीलर को कॉम्पैक्ट के साथ सेट करने के बाद अब टर्न है हमारे आई makeup की। और आई makeup में मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ अपनी Swiss Beauty की नाइन कलर अल्टीमेट पैलेट का। तो गाइस ये जो कलर है ना, ये कलर, ये पैलेट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। और जो भी प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ना उनकी मैं जानकारी सारी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर चेक कर लेना। तो गाइस इसमें मैं तो गाइस सबसे पहले मैं अपने क्रीज़ एरिया पर यूज़ कर रही हूँ बहुत ही सबसे लाइट कलर, बहुत ही लाइट ब्राउन सा कलर है। तो गाइस अपना आई makeup जो है ना वो सबसे पहले लाइट कलर से स्टार्ट कीजिए। अगर आप डायरेक्ट डार्क कलर यूज़ करेंगे तो आपका आई makeup कभी भी फ्लॉलेस नहीं होगा, एक आपको ब्लेंडिंग पे बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। इसलिए सबसे पहले आप लाइट कलर का यूज़ कीजिए। लाइट कलर को यूज़ करने के बाद ही आप एक डार्क कलर की ओर जाइए। तो इस टाइप से आप देख सकते हो किस टाइप से मैं अपने सिर्फ क्रीज़ एरिया पर अभी कलर्स का अप्लाई कर रही हूँ। सबसे लाइट शेड का अप्लाई कर रही हूँ, लाइट से मैं डार्क की ओर जाऊँगी। और इसी तरह आप स्टेप को फॉलो करते जाइए और आप भी कर सकते हैं एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा आई makeup अपने घर पर ही बहुत ही ज़्यादा इजी वे पे। और आप देख सकते हो मैंने पूरे आई लिड पर ये लाइट ब्राउन कलर मैंने अप्लाई कर लिया है। गाइस आई makeup में सबसे इम्पोर्टेंट बात कि आप जो भी कलर अप्लाई करते हैं अपने आइज़ पे उसको बहुत अच्छे तरह से ब्लेंड करो। आप जितना ब्लेंड करोगे ना उतना आपका Makeup फ्लॉलेस होगा और बिल्कुल भी पैची नहीं लगेगा। और उसके बाद अब मैं जा रही हूँ वन शेड डार्कर। मैंने आपको बोला ना लाइट से डार्क की ओर जाओ, तो मैंने एक शेड डार्क ले लिया और उसको सिर्फ अपने कॉर्नर्स पर ही अप्लाई किया है। तो आप देख सकते हो किस तरह से एक we create हो गया है। तो इस टाइप का वी ही हमें क्रिएट करना है जिससे आपकी आइज़ बहुत ज़्यादा शार्प लगेंगी और आपका आइज़ makeup बहुत अच्छा लगेगा। तो आप देख सकते हो किस तरह का एक मैं we create कर रही हूँ और इस टाइप से ही आपको अपना we create करना है। और आप मेरी स्क्रीन पर देखते जाइए और जैसे जैसे मैं Makeup कर रही हूँ आप ऐसे करते जाइए। और आई शेडो को कोई भी आप कलर अप्लाई कर रहे हो उसकी अच्छी तरह से ब्लेंड करो, बहुत ही आराम से ब्लेंड करो। बहुत ही जितना आप ब्लेंडिंग करोगे ना उतना ही आपका Makeup अच्छा होने वाला है। तो आप देख रहे हो कि मैं ब्लेंडिंग करती जा रही हूँ, करती जा रही हूँ और हल्का हल्का सा ही कलर डिपॉजिट कर रही हूँ। ये नहीं कर रही कि एकदम से पूरा कलर ले लिया और उसको ब्लेंड करते जाओ। जितनी जितनी ज़रूरत है, जितना जितना थोड़ा थोड़ा कलर ही मैं अप्लाई कर रही हूँ। और अब मैं कॉर्नर पे अपने लाइट कलर का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर एक कलर और फिल करना है, इसलिए मैं हल्का लाइट कलर अपने आई कॉर्नर्स पे फिल कर रही हूँ। तो आप देख रहे हो, और उसके बाद मैं उसके मिड पर कर रही हूँ अपने गोल्डन शेड का यूज़। गाइस इस पर मैंने गोल्डन शेड का यूज़ करी हूँ क्योंकि ड्रेस में मैरून और गोल्डन था। तो आप देख सकते हो कितना आराम से मैंने अपने कलर्स को ब्लेंड किया और कितनी अच्छी तरह से मेरा Eye makeup ब्लेंड हुआ है। और उसके बाद अब मिडल में मैं यूज़ कर रही हूँ गोल्डन शेड का। बहुत ही Easy makeup है और हर तरह के आउटफिट के साथ जाने वाला Makeup है। और गाइस बहुत ही इजी वे से मैंने इसको क्रिएट किया है। और हाँ, आपको बहुत अच्छी तरह से अपने Eye makeup को ब्लेंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद मैं एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से इस कलर को अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। और आप देख सकते हो किस टाइप से ब्लेंड कर रही हूँ मैं इसको। तो आप भी सेम वैसा करते जाइए और मुझे ज़रूर बताना ये लुक क्रिएट करके कि आपको ये Makeup कैसा लगा। और इसके बाद गाइस मैं यूज़ करने वाली हूँ अपने आईलाइनर का। आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ मैं लैक्मे का इंस्टा ब्लैक आईलाइनर। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल लाइनर है और बेस्ट लाइनर है। तो ओनली वन ट्वेंटी रुपीज़ का बेस्ट लाइनर। तो गाइस आप यूज़ कर सकते हो। तो आप देख सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा बारीक सी लाइन मेरी क्रिएट कर रही हूँ मैं। कुछ मुझे कुछ इतना हैवी लाइनर नहीं चाहिए, एक बहुत ही थिन सी लाइन मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रही हूँ। तो गाइस यहाँ से मेरी थोड़ी सी वीडियो मिस हो गई थी, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। मैं एक ब्राउन आई शेडो मैंने लिया है जिससे कि काजल को अच्छी तरह से स्मज कर रही हूँ अपने पेंसिल ब्रश की हेल्प से। तो आप देख सकते हो। तो गाइस ये स्टेप भी आप मिस मत करिए, बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। इससे आइज़ और एक आइज़ को लोअर लैश लाइन को एक बहुत ही अच्छी सा स्मोकी सा लुक आ जाता है। तो अब मैं अपने आईलाइनर की हेल्प से एक छोटा सा विंग अपने आई कॉर्नर पे क्रिएट कर रही हूँ, जिससे आइज़ को बहुत अच्छी सी शेप मिलती है। तो आप देख सकते हो जिस टाइप से मैं अपने विंग को क्रिएट कर रही हूँ, आप भी उसी तरह से ये स्टेप फॉलो कीजिए और अपना ये विंग, हल्का सा विंग ज़रूर क्रिएट कीजिए। तो गाइस अब टर्न है हमारी फेस कंटूरिंग की, और फेस कंटूरिंग के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर अपना। तो गाइस यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ अपना स्टिक क्विकी का हाइड मी हिक्की कंटूरिंग स्टिक। तो गाइस बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है, ओनली नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो गाइस मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, आप देख रहे हो जिस जिसके एरिया में मैंने इसको यूज़ किया, अपनी जहाँ मुझे कटिंग चाहिए थी वहाँ मैंने इसको यूज़ किया, अपने चिक्स पे, अपने नोज़ पर, अपने फोरहेड पर। जैसे जैसे मैं यूज़ कर रही हूँ आप वैसे वैसे इसको यूज़ कर सकते हो। आपको इसको नीचे की ओर ब्लेंड बिल्कुल नहीं करना, जिस टाइप से मैं अपने ऊपर की तरफ इसको ब्लेंड कर रही हूँ आप उसी तरह से इसको ब्लेंड कीजिए। तो आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से ये ब्लेंड हो गया और आपके फेस को एक बहुत ही अच्छी सी कटिंग मिल गई है।
मम्मा व्हाट्सएप ऑडियो आई जा रही है।
इस टाइप से आपको इसको ब्लेंड करना है, अपने फ्लैट ब्रश की हेल्प से करिए, अपने Beauty ब्लेंडर की हेल्प से करिए, जैसे भी करिए, लेकिन इस टाइप से आपको ब्लेंड करना है, ऊपर की तरफ ब्लेंड करना है, इसको नीचे की तरफ ब्लेंड नहीं करना।
तो
दिखाओ तो क्या लगा रहे हो? कंटूरिंग भी हो गई है हमारी डन। और अब अपने क्रीम प्रोडक्ट को कवर करने के लिए अपनी यूज़ कर रही हूँ अपनी शुगर की पैलेट में से ब्राउन्ज़र का, जिससे हमारा जो ये क्रीम प्रोडक्ट है लॉक हो जाएगा। तो ब्राउन्ज़र से मैंने अपने कंटूरिंग को लॉक कर लिया है। तो ये स्टेप भी ज़रूरी है, अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो ये आपके क्रीजेस दिखाई देंगी, कुछ टाइम के बाद आपका Makeup फ्लॉलेस नहीं लगेगा। तो आपको पाउडर प्रोडक्ट से इसको लॉक करना बहुत ज़रूरी है। तो अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ अपने ब्लशर का, ब्लशर मैं यूज़ कर रही हूँ अपने शुगर का। तो जो भी शेड है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब कुछ प्रोडक्ट्स का मेंशन कर दूँगी, आप वहाँ जाकर चेक कर लेना। और इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ अपने Swiss Beauty के लिक्विड हाइलाइटर का, काफ़ी अफोर्डेबल और अच्छा हाइलाइटर है। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से ब्लेंड हो रहा है और बहुत ही एक नेचुरल सी शाइन आपके फेस पे आ रही है। इसकी शेड I think champion है, जो भी इसकी शेड होगी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख दूँगी, आप वहाँ जाकर चेक कर लेना। और उसके बाद टर्न है लिपस्टिक की, और इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ अपने ब्राउन कलर का लिप लाइनर, और उसमें मैंने यूज़ की है अपनी मेबलिन की टच ऑफ स्पाइस लिपस्टिक। तो गाइस ये वीडियो थोड़ी सी मिस हो गई थी, इसलिए मैं आपको बता देती हूँ। Touch of spice creamy matte lipstick का मैंने यूज़ किया यहाँ पर। और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ अपना मेबलिन का golden molten highlighter, master charm highlighter. तो गाइस गोल्डन हाइलाइटर है, काफ़ी बढ़िया हाइलाइटर है, तो मैं इसका यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। एक्चुअली हमारे घर में फंक्शन था तब मैं भाभी का Makeup कर रही थी जब मैंने वीडियो बनाई थी। और आप सोच सकते हो घर में फंक्शन और वीडियो बनाना कितना मुश्किल है, फिर भी मैंने आप लोगों के लिए क्रिएट की वीडियो। अगर कुछ क्लिप्स मिस हो गए तो प्लीज़ थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना। तो गाइस हेयर स्टाइल भी मैंने खुद किया था, लेकिन इस वीडियो में मैंने हेयर स्टाइल आपसे शेयर नहीं कर ली, लेकिन बहुत जल्दी अपने चैनल पे हेयर स्टाइल भी शेयर करने वाली हूँ। तो आप बने रहना चैनल पे। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। और आई लैशेज़ भी मैंने लगा दी है, तो आप देख सकते हो कि Eye makeup कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ़ खुद कर रही हूँ। तो गाइज़ अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना ये आपको आइज़ Makeup कैसा लग रहा है, आप हेयर स्टाइल भी बताना कैसा लग रहा है। और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो मैं अपने जल्दी अपने चैनल पे आप लोगों से शेयर करूँगी। और ये Makeup में भाभी बहुत ही सुंदर लग रहे थे, तो आप देख सकते हो। तो मैंने तो जल्दी में कोई पिक भी नहीं ली, इसलिए जो भी वीडियो थी मैं आप लोगों से वही शेयर कर रही हूँ। तो नेक्स्ट टाइम मैं इन चीज़ों का काफ़ी ध्यान रखूँगी। तो गाइस ये रही फुल लुक। कैसा लगा आपको मेरा Makeup? अगर आपको पसंद आया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और Instagram पर फॉलो ज़रूर करना। और हाँ, अगर आपको हेयर स्टाइल की वीडियो चाहिए तब भी मुझे कमेंट में बताना। तो बस गाइस अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब करना, तो वीडियो को पसंद आई है तो लाइक करना। तो बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।